नमस्कार दोस्तों, Stock Market ka XYZ चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे LIC IPO से रिगार्डिंग एक ज़बरदस्त न्यूज़ आ रही है, तो जानेंगे वो न्यूज़ क्या है। तो लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों, आप देखते हैं उस Breaking News के बारे में जो मार्केट में LIC के IPO के रिगार्डिंग आई है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, ये तो हम, हम सबको पता ही है कि जो अभी हमारा जो, जो बजट आया था 2020 वाला, तो उसमें जो है इंडियन गवर्नमेंट ने LIC का IPO लाने की अनाउंसमेंट की थी। तो उन्होंने बोला था कि इस फाइनेंशियल में हम ये अनाउंसमेंट लेके आएंगे। लेकिन दोस्तों, कोविड नाइन्टीन जब से आया है तो तब से यही लग रहा था कि क्या ये IPO आएगा या नहीं आएगा, या इसको थोड़ा लेट कर देंगे। लेकिन दोस्तों, अब ये खबर आई है कि जो है सरकार ने इसके लिए एक स्टेप आगे लिया है। लेकिन दोस्तों, लग तो ये रहा था कि जैसे कि एयर इंडिया और जो भी भारत भारत पेट्रोलियम है उसके लिए गवर्नमेंट ने जो थोड़ा सा उसको डिले किया है कि कहीं इसको डिले ना कर दे। लेकिन दोस्तों, इसके लिए गवर्नमेंट जो है वो एक स्टेप आगे बढ़ चुकी है। तो दोस्तों, हम देखते हैं कि गवर्नमेंट ने क्या स्टेप लिया है। तो दोस्तों, यहाँ पे आप आराम से देख सकते हैं कि यहाँ पे गवर्नमेंट ने जो है बिड इनवाइट की है as an adviser of the LIC IPO, उसके लिए कि इसको कैसे क्या स्टार्ट क्या करना है, इसके लिए क्या क्या होना चाहिए। तो उसके लिए गवर्नमेंट ने बोले अभी बिड इनवाइट कर दी है और उसके लिए कुछ टर्म एंड कंडीशन भी लिखी है, है जो कि आप यहाँ पे दे सकते हैं। इसके यहाँ पे कुछ समरी इन्होंने दिया है। जो भी फर्म इसके लिए बिड करेगी उसको at least three year experience in IPO advisory, M and A bar disinvestment, strategic sale और प्राइवेट इक्विटी। तो दोस्तों, उस कंपनी को ये सारी रिक्वायरमेंट जो है उसको फुलफिल करना पड़ेगा। तो अगर जो कंपनी इन सभी उनको फुलफिल करती है तो वो इसमें बिड कर सकती है। तो दोस्तों, आप ये देखते हैं कि गवर्नमेंट इसका अंदाजन कितना पोर्शन जो है वो IPO के थ्रू मार्केट में उतार सकती है। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो माना जा रहा है कि गवर्नमेंट इसका कम से कम आठ से दस परसेंट जो स्टेक है LIC का वो IPO के थ्रू बाज़ार में उतारेगी। तो दोस्तों, अगर गवर्नमेंट इसका आठ से दस परसेंट बाज़ार में उतारती है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एल आई सी की एस्टिमेट वैल्यू है, उसकी जो मार्केट जो बता रहे हूँ वो लगभग नौ से दस लाख करोड़ रुपए है। तो दोस्तों इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, अगर गवर्नमेंट इसका एट परसेंट भी मार्केट में उतारती है तो वो लगभग यहाँ पे अस्सी हज़ार से नब्बे हज़ार करोड़ के बनेगा। तो आप हमें लगभग अस्सी से नब्बे हज़ार करोड़ का एक आईपीओ आने वाले समय में बाज़ार में मिल सकता है। दोस्तों इस आईपीओ का बहुत सारे लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और इसके बारे में कोई खबर भी नहीं आ रही थी, लेकिन एट एटलीस्ट अभी जाके कुछ इसके लिए खबर हमें मिली है कि गवर्नमेंट इस पर कुछ जो है स्टेप आगे बढ़ी है। तो इसी से ये उम्मीद बनती है कि ये जल्दी ही हमें Stock Market में मिलेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर कर लें और ऐसी वीडियो आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।